ठाने कर्जवसूली एजन्टों ने चोरी की वार्दात को अंजाम दिया और करीब 8 रिक्षे चुरा लिये। अब उन्हें पुलीस ने हतकडी लगा दी है पिछले कुछ दिनों में मुंबई समय ठाने भिवंडी। यहां रिक्षों की बर्ती चोरी के अप्राधों के कारण पुलिस आयुक्त ने पुलिस टीमों को विशेश ध्यान देकर अभियान चलाने का आदेश दिया था। विवंडी अप्राध शाखा के वरिस्ट पुलिस निरक्षक सचिन गाय क्वाड के नित्रुत्रों में एक पुलिस टीम ने चाल लोगों के गिरों को गिरफतार किया और उनके पास से 20 लाग रुपे मुल्ले 18 रिक्षा जब्त किये। अप्राध विभाग के साएक पुलिस आयुक्त निले सोनावने ने विवंडी में प्रेस कॉनफरेंस में बताया कि पुलिस ने इन चारों से बारा वार्दाते सुलजाई है। ये कारवाई उस छेत्री के CCTV फुटेश और मुबाइल फोन के तक्नीकी विसलेशन के बाद गुप्त सुचना के अधार पर की गई। जहां से रिक्षा चोरी हुए थे रशीद यूनुस खान उम्र 38 साल निवासी अंधेरी। सयद अली मुहमद अली शेक उर्फु मुन्ना उम्र 38 साल निवासी मुम्रा ठाने। एहतेशाम अब्दुल सामी सिद्धी की उम्र 42 साल निवासी कौसा मुम्रा। जमील एहमद मुहमद तयव अंसारी, उम्र 35 साल, निवासी सिद्धी की नगर धुले के रहने वाले है, इन चारों को धुले से गिरफतार कर लिया है। ओशिवारा और जुहू पुलीस ने उन्हें इरासत में ले लिया है और आगी की जाच करने पर इस चौकड़ी से अठ्रा रिक्षे जब्त किये है। जमील एहमद मुहमद तयब अंसारी को बेच रहा था, फिर वहाँ इस चोरी हुए रिक्षे को धोता और जलगाओ नंदुर्मार मालेगाओ छेतर में बेच रहा था। पुलिस आयुक्त निले सोनावने ने एक प्रेंस कॉनफरेंस में दी है। पुलिस कमेशनरेट में पिछले कुछ दिनों में जो वारदाती बढ़ रही थी आटो रिक्षा चूरी की, मोटर साइकल चूरी की, उसको मद्दे नजर रखते हुए। आदेशित किया था कि ऐसे जो भी ऑफेंस रिश्टर हुए है ऑफेंस के बारे में इन्वेस्टिकेशन या पैरलल इन्वेस्टिकेशन शुरू किया जाए। इसके तहट गुरिश्ट पूलिस निरिश्चा की उनिट टू क्राइम ब्राइंच के सचन गायकोड साब ने और उनकी टीम ने एक स्पेशल टूप इस्टैबलिश किया था जिसके तहट ये पूरा इन्वेस्टिकेशन हुआ है। यहाँ पर जो आटो रिक्षा चूरी की गई थी उसको मद्दे नज़र रखती हुए एक इन्वेस्टिकेशन चला था सीसीटी फूटेजेस और कुछ टेकनिकल इवैल्यूएशन जो होता है उनके आधार पर और जो कुछ कॉंफिडेंशियल नियूज दी जाते हैं उनके पर यह इन्वेस्टिकेशन टीम इस नतिजे के पहुचे कि कुछ दो लोग एक येरिया है जहाँ नदीना का भिवन्दी करके वहाँ चूरी की कुछ आटो रिक्षा बेचने के लिए आ रहे हैं तो यह विरिफिकेशन करने के बाद कुछ बाते सामने आए और कुछ लोग जिनको इरासत में लिया था उनके नाम कुछ इस प्रकार है रशिद यूनुस खान अंधेरी का रहने वाला है सयद अली महुमद अली शेक वुर्फ मुन्ना जो मुम्रा से है एतेशाम अब्दूल शेमी सिद्धी की कौसा मुम्रा से है और चौथा जो है वो दुलिया का है जिनका नाम है जमिल एहमद मुहमद तयबंसारी चार आरोपियों को इरासत मिलया पुछ ताच की और इंट्रोगेशन के पाद पता चला कि उन्होंने इनिशेली दो आटो रिक्षा चूरी की है और दो आटो रिक्षाओं के बारे में जो आफेस रेश्टर हुआता हूँ और जिहू पूली स्टेशन में तो चांबिन करने के बाद उनको आरेश्ट किया गया आरेश्ट करने के बाद कुछ बाती सामने आए कि जिसमें निजामपुरा पूली स्टेशन जो सी आर नंबर था 337 अब्लिक 2023 जो आईपीसी के दारा 301 के अंतरगत यह रजिश्टर हु वहाँ पे कुछ मुम्रा है वहाँ पे चूरी की हुए आटो रिक्षा की जो डिस्प्ले नंबर प्लेट होते है उसमें चेड़-चाड की उसमें चेंज किया और वहाँ पे बीची हुए तो इन्विस्टिगेशन के दवरान और कस्टडी के दवरान ये टोटल कुल मिला के 18 आटो रिक्षा हमने सीज की है जिनमें से 12 आटो रिक्षा जो थी उनके कभी कुछ पूली स्टेशन में आफेंस रेश्टर हुए और जो 6 आटो रिक्षा है उनके बारे में भी चालबीन चालू है चार आरुपियों को इरासत में लेने के बाद तकरिबन अभी तक 12 पूल पूरी वारदात को अंजाम दिया है इसमें हमारे सीनेर या सचिन गायक और रोंकी टीम यह पूरी टीम ने काम किया है जिसमें शामिल थे सचिन गायक और खूद एपियाई विजय मुरे एपियाई प्रकुल जादव स्रीराज माली साब दनराच केदार राजंदर चौधरी निसार तल्वी हनमन्त वागमारे एसाय रामचंदर जादव रविंदर पाटिल राजे शिंदे सुनिल सालं के देवान पाटिल मंगे शिर्के रगनात पाटिल शाविर शेक किशोर थोराद शशिकांत यादव सचिन सालवी वामन भूई राजंदर राठोर प्रकाश पाटिल आमोल देसाई और इनके साथ जो महिलाए थी हमारे यहाँ जो हवलदार है ग्राइंग पे कॉंस्टेबल राइंग क कि यह पूरी टीम ने यह पूरी कारवाई की है और यह कारवाई करने के बाद अगर किसी का आटो रिक्षा हम वापिस करते हैं तो किसी के जिन्दगी का आधार भी वापिस करते हैं क्योंकि आटो रिक्षा यह सिर्फ एक वेहिकल नहीं है एक जीने का साधन है किसी प्यान अगर हो हम इसको वापिस करते हैं इनिस्टिगेशन के दुरार तो यह कारवाई बहुत ही सैटिसफेक्टरी थी इसके उपर हमारे सीपी सर जेजी सिंग सर एडिशनल सीपी सर उगने साब और डी सीपी शिवरा स्पाटिल सर ने पूरी क्राइम ब्राइंच का एक विशेश रूप से अधिनम्दर किया है कि यह वही बोला कि जो बारा अभी इसमें ओपन हुए वो तो इसकेस में बारा गुने और भी अभी तो मुस्टेडी में है और थोड़ा सा हमारे लिए वक्त लगेगा कुछ बात सामने आने के लिए तो इनिस्टिगेशन चलता ही रहेगा क्योंकि छे और अभी तक ऐसे है कि वो कहा से चुरा है, कहा ओफिस रेइस्टर किया है, यह तो बात अभी तक साब में नहीं आए, वो इन्विस्टिगेशन के दोरान कुछ बाते साब में आए, यह अलग अलग लोग है यह यह एकी किलों के लोग हैं तो, देखे बात ऐसी होती है कि जो प्लाइनिंग किया ज जाएगा, इस आज रूटिन प्लाइन्स और दीस क्रिमनल्स, यह उनका यह खिस्सा है, अभी तक आटो रिक्षाई बरामत हो है, अभी भी इन्विस्टिगेशन चालो है, संभावना है, अज़ाब प्लाइब कि अ कि अप्लाई बरामत हो है, अभी बरामत है, अभी तक है, अभी तक है, अभीमनल्स और दीस क्रिम गगी।